नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS चैनल की इस नए वीडियो में। ये हमारा इकोनॉमिक्स This Week का प्रोग्राम है, जहां पर हम इस हफ्ते में इकोनॉमिक्स की जो भी तमाम इंपॉर्टेंट और ज़रूरी खबरें रही हैं उन खबरों को रिवाइज करते हैं, उन खबरों के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को समझने की कोशिश करते हैं। चलिए इसी नोट के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले बात करेंगे हमारी पहली खबर के ऊपर। हमारी पहली खबर है यूनिफाइड लेंडिंग प्लेटफॉर्म को लेकर के। तो आरबीआई ने हाल ही में घोषणा की है कि आरबीआई की ओर से जल्द ही राष्ट्रीय स्तर पर यूनिफाइड लेंडिंग प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया जा सकता है। इस पूरे प्लेटफॉर्म का उद्देश्य है कि भारत में जो ऋण क्षेत्र है, जो आपका लेंडिंग सेक्टर है, उसमें बदलाव किया जा सके और लोन लेना आसान बनाया जा सके। इसके अलावा अगर इससे पहले इसके बैकग्राउंड की बात करें तो ये जो पूरा प्लेटफॉर्म है ये पहली बार लॉन्च नहीं होगा। इससे पहले भी अगर आप देखें तो 2023 में यूपीएससी ने इस पूरे प्लेटफॉर्म का एक पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया था, लेकिन अब यू अब जो आपका आरबीआई है वो इस पूरे प्रोजेक्ट को राष्ट्रीय स्तर पर लॉन्च करने की योजना बना रहा है। तो बात करते हैं यूएलआई के बारे में, यूनिफाइड लेंडिंग प्लेटफॉर्म क्या होगा। ये ये आपका एक डिजिटल प्लेटफॉर्म के तौर पर काम करेगा, जैसे कि आपका यूपीआई है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है, उसी तरह से एक और पेमेंट इंटरफेस होगा यूएलआई, यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस। ये आपका एक डिजिटल प्लेटफॉर्म होगा जिससे ऋण देने की जो प्रक्रिया है, जो लोन लेने की प्रक्रिया है, लोन देने की जो प्रक्रिया है, उसको आसान बनाया जा सकेगा। फीचर्स की बात करें, विशेषताओं की बात करें तो यहाँ पर आपका सहमति आधारित डिजिटल एक्सेस आपको प्राप्त होगी, यानी कि जो भी लोन देने वाले लोग हैं, उन लोन देने वाले लोगों को जो आपके ग्राहक हैं, जो कंज्यूमर्स हैं, उनके बारे में सारी फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन इस प्लेटफॉर्म पे मौजूद होगी और फिर उस इंफॉर्मेशन के आधार पर जो है डिसीजन लिया जा सकता है कि आपको लोन देना है या फिर लोन नहीं देना है। और फीचर्स की अगर आप बात करें, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है यहाँ पर कि ये जो डेटा है, ये डेटा आपका सहमति के आधार पर ही लिया जाएगा। जब आप इसको अपनी कंसेंट देंगे तभी ये डेटा आपका प्रदान किया जाएगा। और फीचर्स अगर आप देखें, एक इसमें फीचर ये है कि इसमें आपको जो है एक स्पेशलाइज्ड और एक जनरलाइज्ड एपीआई देखने को मिलेगा। एपीआई यानी कि एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। अब इसका फायदा ये होगा कि बेसिकली यहाँ पर एक स्टैंडर्डाइज्ड एपीआई मौजूद होगा। इसका फायदा ये होगा कि ये प्लग एंड प्ले अप्रोच से काम करेगा, यानी कि इसके लिए आपको अलग से कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर, कुछ डिजाइन करने की जरूरत नहीं है। जैसे यूपीआई होता है, यूपीआई कोई भी कंपनी जो है वो अपना अपना ऐप शुरू कर सकती है यूपीआई के माध्यम से, यूपीआई का इंटरफेस इसका इस्तेमाल करते हुए। उसी तरह से कोई भी कंपनी जो है वो यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस के का जो प्लेटफॉर्म है उसका इस्तेमाल कर पाएगी और अपने ऐप को डिजाइन कर पाएगी। तो ये प्लग एंड प्ले अप्रोच के आधार पर काम करता है। फायदे की अगर आप बात करें तो इससे ऋण प्राप्त करना जो है वो और ज़्यादा आसान हो जाएगा, सहज हो जाएगा।
ऋण मूल्यांकन की जो प्रक्रिया है वो थोड़ा तेज हो जाएगी, जल्दी से ऋण का मूल्यांकन कर लिया जाएगा। अभी क्या होता है कि ऋण के मूल्यांकन करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, जिससे बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है, तो इससे टाइम को सुरक्षित किया जा सकता है। सेंट्रलाइज्ड डेटा मौजूद होगा, हमने देखा आपसे जो भी जुड़ी जानकारियां हैं उस प्लेटफॉर्म पे मौजूद होंगी। फिर इसके अलावा कृषि और एमएसएमई सेक्टर जो है उसको खासतौर पर इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से टारगेट किया जा सकता है और उसकी ज़रूरतों को पूरा किया जा सकता है। इसके अलावा ये जो आपका यूएलआई प्लेटफॉर्म है इसको इसके आधार पर एक नई ट्रिनिटी तैयार की जाएगी। जैसे अभी एक ट्रिनिटी काम करती है वो है जैम। जैम में जे का मतलब है जनधन योजना, ए होता है आपका आधार, एम होता है मोबाइल। तो अब एक और इसी के साथ मिलाकर के ट्रिनिटी तैयार की जाएगी, वो है जैम, यूएलआई और यूपीआई की। जनधन, आधार, मोबाइल, यूएलआई यानी कि यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस और यूपीआई यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। इसको मिलाकर के भारत में एक फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए अलग से पूरा इकोसिस्टम तैयार करने की सरकार की योजना है। तो ये हुई हमारी पहली खबर। दूसरी खबर अगर आप देखें तो ओपेक से जुड़ी हुई है दूसरी खबर। दूसरी खबर दरअसल चर्चा में इस वजह से आई है क्योंकि अमेरिका का एक डिपार्टमेंट है जिसका नाम है अमेरिकी ऊर्जा सूचना प्रशासन। तो ये जो अमेरिका का विभाग है इसकी ओर से एक रिपोर्ट जारी की गई है, जिस रिपोर्ट में बताया गया है कि 2028 तक या आगे आने वाले समय में भारत की जो ऊर्जा ज़रूरत है वो बहुत तेज़ी से बढ़ सकती है, और क्योंकि ओपेक धीरे-धीरे अपनी डिमांड में कटौती कर रहा है, इसकी वजह से भारत को जो है और विकल्प तलाशने पड़ेंगे और अमेरिका एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन के तौर पर सामने आ सकता है। ये पूरी खबर है, इस रिपोर्ट में बताया गया है। हमारे लिए यहाँ इंपॉर्टेंट है ओपेक। ओपेक पर अगर आप बात करें तो थोड़ा सा अगर आप पीछे जाएंगे 1950s और 1960s के आसपास, तो वो जो है आपका डीकोलोनाइजेशन का समय था, वो जो है आपका उप, वी उपनिवेशीकरण का दौर था। बहुत सारे देश जो है आज़ाद हो रहे थे, लेकिन उस समय अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे देश आज़ाद तो हो रहे थे, पर जो तेल का भंडार था उस पर केवल कुछ यूरोपियन कंट्रीज का कब्जा हुआ करता था। लेकिन आज़ादी के साथ एक भावना भी पैदा होती है और उस भावना में ये कहा जाता है कि जो स्थानीय संसाधन हैं उन पर स्थानीय लोगों का जो है कब्जा होना चाहिए, उन पर स्थानीय लोगों का अधिकार होना चाहिए। इसी वजह से इसी पूरे वर्चस्व को समाप्त करने के लिए, यूरोपियन कंपनी का जो वर्चस्व था उसको समाप्त करने के लिए मिडिल ईस्ट के देश जो है अपना एक अलग से ग्रुप बनाते हैं। पांच देश एक साथ आते हैं 1960 में। बगदाद जो कि वर्तमान समय में इराक में है, वहां पर एक सम्मेलन किया जाता है और एक नया संगठन गठित होता है जिसको कहा जाता है ओपेक। ये जो ओपेक है ये बेसिकली आपका इसमें शुरुआत में Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arab और वेनेजुएला शामिल थे। बाद में इसका विस्तार होता है और वर्तमान समय में आपको इसमें टोटल तेरह कंट्रीज देखने को मिल जाएंगी। और थोड़ा सा इस पर विस्तार से बात करें तो ये एक स्थायी अंतर सरकारी संस्था है, सरकारें इसमें शामिल होती हैं, जो कि पेट्रोलियम उत्पाद निर्यात करने वाले देशों का एक ग्रुप माना जाता है। स्थापना के बाद से लगातार इसका विस्तार हुआ है और वर्तमान समय में तेरह मेंबर्स आपको इसमें मिलेंगे। उद्देश्य की बात करें तो इसका उद्देश्य है पेट्रोलियम नीतियों का जो है एकीकरण करना, उनको कोऑर्डिनेट करना, उपभोक्ताओं को पेट्रोलियम की नियमित आपूर्ति सुनिश्चित करना और उत्पादों के लिए स्थिर आय, तेल बाजार और स्थिर बाजार बनाए रखना।
इंपॉर्टेंस की बात करें तो ये आपका कच्चे तेल का 40% भंडार और तेल का 80% हिस्सा जो है ओपेक ग्रुप कवर करता है। इसी वजह से इंपॉर्टेंट लेवल, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर वैश्विक तेल की कीमतों को निर्धारित करने में ओपेक की एक इंपॉर्टेंट भूमिका रहती है। अब ओपेक के साथ एक और कॉन्सेप्ट आता है, वो है ओपेक प्लस का कॉन्सेप्ट। ओपेक प्लस क्या है? ओपेक प्लस बेसिकली आपका उन देशों का एक ग्रुप है जिसमें ओपेक कंट्रीज भी शामिल हैं और वो कंट्रीज भी शामिल हैं जो तेल का निर्यात तो करती हैं लेकिन वो बेसिकली आपका ओपेक की मेंबर नहीं है। जैसे कि आपका रशिया हो गया, तो ओपेक प्लस में आपका रसिया यहाँ पर शामिल है। तो ओपेक में रशिया शामिल नहीं है लेकिन ओपेक प्लस में रशिया शामिल है। तो ये हमने यहाँ पर ओपेक के बारे में बात कर ली है। अब बढ़ा जाए आगे, बातचीत करें अपनी अगली खबर पे। तो हमारी अगली खबर आपका बोनस इशू को लेकर के है। बोनस इशू की बात करें तो रिलायंस की हाल ही में एनुअल जनरल मीटिंग का आयोजन हुआ था और उस मीटिंग के दौरान बोनस इशू का कॉन्सेप्ट जो है चर्चा में आया। इस पर यहाँ पर इसीलिए बात करना इंपॉर्टेंट है। बोनस इशू के अर्थ की अगर आप बात करें, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है मौजूदा शेयर धारकों को मुफ्त में अतिरिक्त शेयर जो है पेश करना, इसको कहा जाता है बोनस इशू। जैसे अगर आप समझें बोनस इशू का कॉन्सेप्ट जो है वो हमेशा आपको प्रतिशत, वो हमेशा आपको जो है आप कह सकते हैं कि रेशो के फॉर्म में आपको मिलेगा। जैसे अगर वन इस टू टू का बोनस इशू है तो इसका मतलब ये है कि अगर आप कंपनी के दो शेयर होल्ड करते हैं तो उसके बदले आपको एक शेयर कंपनी एक्स्ट्रा प्रदान करेगी। अगर वन इस टू फाइव का है, अगर आप कंपनी के पाँच शेयर होल्ड करते हैं तो कंपनी आपको उसके बदले एक एक्स्ट्रा शेयर प्रदान करेगी। अगर वन इस टू वन का है तो इसका मतलब ये है कि अगर आप कंपनी का एक शेयर होल्ड करते हैं तो कंपनी उसके बदले आपको एक एक्स्ट्रा शेयर प्रदान करती है। तो अब रिलायंस इंडस्ट्रीज भी जो है वो आपका शेयर इशू या आप कह सकते हैं बोनस इशू जो है करने वाली है। लाभ क्या होता है इससे? लाभ की अगर आप बात करें तो इससे निवेशकों को पुरस्कृत किया जाता है, रिवॉर्ड किया जाता है, निवेशकों को थोड़ा सा फायदा मिलता है। कंपनी की मजबूत वित्तीय स्थिति का प्रदर्शन होता है कि कंपनी बहुत ज़्यादा अच्छे साउंड फाइनेंशियल सिचुएशन में है। फिर बहुत ज़्यादा निवेशक आकर्षित भी होते हैं, बहुत सारे लोग जो हैं वो नए इन्वेस्टर के तौर पर जुड़ते हैं और बाजार में तरलता भी बढ़ जाती है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको और याद रखना है कि बोनस इशू की वजह से कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो शेयर प्राइस बढ़ता है लेकिन मार्केट कैपिटलाइजेशन नहीं बढ़ता है। इसके अलावा ये जो शेयर इशू किया जाता है, बोनस इशू जो है वो कंपनी का बेसिकली आपका कंपनी की कमाई से किया जाता है और इसका नुकसान ये होता है कि इसकी वजह से कंपनी की जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है वो कम हो जाती है, अवसर लागत जो है वो कम हो जाती है। कंपनी उस पैसे का इस्तेमाल जो कि बोनस इशू में लगाया जा रहा है उस पैसे का इस्तेमाल किसी और जगह कर सकती थी और कंपनी ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकती थी, तो ये इसकी अवसर लागत होती है। चलिए, ये हमने बोनस इशू के कॉन्सेप्ट पर बात कर ली है। अब आ, अंत में यहाँ पर हम बात कर लेते हैं Demate Account को लेकर के। तो Demate Account की अगर आप बात करें, Demate Account अभी चर्चा में आया है क्योंकि सेबी, अ, अ, सेबी पर जो है बॉम्बे हाई कोर्ट की ओर से फाइन लगाया गया है Demate Account को लेकर के। सबसे पहले बात करें Demate Account होता क्या है, तो Demate Account जो है वो आपका एक विशेष प्रकार का अकाउंट है, एक स्पेशल अकाउंट है। जैसे बैंकों में आप पैसा जमा करते हैं तो बैंक में आपको एक अकाउंट खुलवाते हैं, उसी तरह से जब आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको एक अकाउंट की जरूरत होती है, जिस अकाउंट को कहा जाता है Demate Account. ये Demate Account जो है बेसिकली आपका शेयर और दूसरी तरह की जो सिक्योरिटीज हैं, जैसे कि आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हो गई, जी सैक हो गया, टी बिल हो गया, इनको बेसिकली आपका ऑनलाइन खरीदने और इनको ऑनलाइन सुरक्षित रखने का अवसर देता है। अब Demate Account की जो शॉर्ट फॉर्म है, वो सॉरी Demate Account की जो फुल फॉर्म है वो है डीमटेरियलाइज्ड अकाउंट। तो यहाँ पर एक शब्द इंपॉर्टेंट है डीमटेरियलाइज्ड। डीमटेरियलाइज्ड के मतलब की अगर आप बात करें तो डीमटेरियलाइज्ड का मतलब है भौतिक प्रतिभूतियों को इलेक्ट्रॉनिक रूप में परिवर्तित करना। इलेक्ट्रॉनिक रूप में परिवर्तित करने की जो प्रक्रिया है उसको डीमटेरियलाइजेशन कहा जाता है। अब Demate Account के इतिहास की अगर आप बात करें तब आप इस शब्द को आसानी से समझ पाएंगे। Demate Account की शुरुआत भारत में जो हुई थी, यानी कि ऑनलाइन प्रतिभूतियों को रखने की शुरुआत जो हुई थी वो 1996 में हुई थी। 1996 से पहले अगर आप बात करें तो जो आपके शेयर होते थे, प्रतिभूतियां होती थी, उनको फिजिकल कॉपी के फॉर्म में, सर्टिफिकेट के फॉर्म में रखा जाता था, जिसके चोरी होने की संभावना ज़्यादा थी, आग लगने की संभावना ज़्यादा थी, समय बहुत ख़राब होता था, बहुत महंगा हुआ करता था। इसके अलावा निपटान में देरी होती थी, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती थी। तो इन्हीं सब तमाम समस्याओं से निपटने के लिए 1996 में भारत में Demate Account की व्यवस्था की शुरुआत की गई। और अब भारत में प्रणाली ये है कि बेसिकली आपकी जो तमाम प्रतिभूतियां हैं उनको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में रखा जाता है। इससे समय बहुत बचता है, पैसे बचते हैं इससे। इसके अलावा बहुत लचीला होता है, फ्लेक्सिबल होता है, सेटलमेंट जल्दी हो जाता है। तो बहुत सारे फायदे आपको Demate Account से देखने को मिल जाते हैं। तो ये हमने Demate Account के बारे में बात की, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे उनको समझ लिया है। अब अंत में आपके लिए एक सवाल भी है, सवाल के जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। सबसे पहला हमारा सवाल है कि जैम यूएलआई यूपीआई में जैम का अर्थ क्या है? ऑप्शन अगर आप देखें, ऑप्शन ए है जनधन आधार मोबाइल, ऑप्शन बी है जन्म आवास मृत्यु, ऑप्शन सी है जल अंबर माध्यम, इसमें से कोई नहीं। तो इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हमारा सवाल दूसरा दूसरा सवाल है, इनमें से कौन सा देश ओपेक का हिस्सा नहीं है? हमारे ऑप्शन है option A Iraq, option B Iran, option C Kuwait और sorry option A Iran, option B Iraq, option C Kuwait और ऑप्शन डी रूस। तो इसका सही जवाब क्या है वो जल्दी से आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अंतिम हमारा सवाल है कि हाल ही में चर्चा में हाल ही में चर्चा में रहा बोनस इशू निम्नलिखित में से किससे संबंधित है?
हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए कर्मचारी वेतन, ऑप्शन बी ऑनलाइन भुगतान, ऑप्शन सी शेयर बाजार, शेयर प्रतिभूति या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में देंगे। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर बात की है वो आपको समझ में आए होंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने साथियों के साथ। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।